यह वही स्थान है जहां पर जैसे आप खड़े ऐसे मीरा जी खड़ी हुआ करती थी यह मीरा जी के शालिग्राम जी के दर्शन है तो आप यह दर्शन कीजिए दोस्तों शालिग्राम जी के जो मीरा जी के शालिग्राम यह वही प्रेम बेल है जो मीरा जी अपने समय से इस में दिर में लगाती ही आ रहे हैं तो कि रादे रादे दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त अंजय खुराना एक बर फिर आपके साथ और आपको फिर से ले आए हो में ब्रिज की गलियों में दिखाऊंगा वह अपने आप में अद्भूती स्थान बोला जाता है क्योंकि एक ऐस दोस्तों मैं आया हूँ इस से में आपको दिखाने मीरा भाई का टेंपल जो कि बना हुआ है वरिंदावन की गलियों में और दोस्तों मीरा भाई कुटी जो है वो केशिक हाट वरिंदावन में लगबग एक किलोमेटर की दूरी पर है तो आप मेरे पीछे देख लीजे यह हैं यही गलियां हैं जहीं हम मिरा भाई कुटी की तरफ बढ़तें मीरा भाई कि भक्ति में ऐसी डूबी दोस्तों कि उन्होंने अपना सारा पून, जीवन जो है उनकी भक्ति गाथा और उनके प्रेमम में वैतेयट कर दिए मिरा भाई का जनम जो है दोस्तों वो 1998 इस्वी में कुलरी गाउं में दूदा जी के चोथे पुत्र जो रतन सिंग थे उनके घर में हुआ था बच्पन से ही दोस्तों वो किशन भक्ती में रूची ने रगी थी बाद में उनका विवाह जो है वो एक राज परिवार में हुआ जो चितोड क राजा थे और वो जो थे वो महराना सांगा के पुत्र थे और दोस्तों उनके जो पती थे उनका एक चार साल बादी एक युद करते हुए उनका ध्यांत हो गया और उनके ध्यांत के बाद उस समय प्रथा चलती थी सती होने की प्रथा चलती थी तो उन्होंने अपने आपक का छोटे भाई देवर जो थे उन्होंने इस चीज को बहुत अपोज किया और मीरा को काफी जो है परताडित किया गया कि वो इस प्रथा को निभाएं बट वो इस चीज के लिए बिलकुल मना कर दिया इन्होंने और वो अपनी कृष्ण भक्ती में ही आगे बढ़ती रही और वो अपना अधिकतर जो समय है वो साधित संतू के संगत में हरी कीरतन में अपना व्यतीत करने लगी दिन पर दिन उनकी यह भक्ती जो है दोस्तों काफी बढ़ती चलिए बगवान श्री किशन जी के परती और उन्होंने बहुत सारी कविताओं की रचना करी बहुत सारे उ और इन गलियों की एक सबसे अच्छी एक यह लगता है दोस्तों इस गलियों में जगा जगा कीरतन हो रहे हैं जगा जगा अभागत कथाएं हो रही है तो इनका आप अनंद लेते हुए आगे मेरे साथ बढ़िये और दोस्तों आज मैं जहां आपको लेके चल रहा हूँ वो मीरा बाई का कुटी के नाम से वो जगा परसीदा और वहां पर वगवान श्री किशन जी के साथ उनका विर्ग्रह देखा जा सकता है तो बहुत ही अदूत यह स्थान है दोस्तों जिसका आज आपको मैं दर्शन करवाने लेके जा रहा हूँ तो चलिए दोस्तों आज उस थान के दर्शन करवाता हूँ जहां पर बुगवान श्री किशन जी मीरा बाई के साथ विराभ्रह देखा जो हैं जहां बुगवान श्री किशन जी ने अपना बच्पन वैपीद किया और उसके बाद जो है जब म परास्व में वैतीत किया, कहा जाता है कि उन्हों ने वरिंदावन में 15 साल अपने वैतीत किये, भगवाण श्री किशन जी के भजन करते हुए और उनके कविताएं उनके बारे में लिखते हुए मेरा कुटीर की तरफ ये चलते हुए जो गलिया है, बहुत आनंद आरहिए इन गलियों में चलते हुए, बहुत पत्ली पत्ली गलिया है इनी गलियों में जो है कभी भगवाण श्री किशन जी के भी चरन पड़े हुंगे आप भक्त जनों को देख सकते हैं ये मीरा कुटीर से आते हुए भगत जन है जो उनके दर्शन, उस स्थान के दर्शन करके वापसी के तरफ आ रहे हैं आते हैं यह मुख्य प्रवेश दुवार प्राचीन मीराबाई मंदिर के और दोस्तों इस पवित्र स्थान के अंदर प्रवेश करने से पहले में आपको मीराबाई के बारे में माताब मीराबाई के बारे में कुछ उनके जीवन से जुड़ी बाते बताता हूं दोस्तों वो बच्पन से ही भगवान शरी किशन जी के लिए ही उनका ऐसा लगता है जनम हुआ था कहा जाता है कि एक बार जब गली में बरात निकल रही थे तो अपनी माता के साथ जो है बरात देख रहे थी तो दुले को देखके उन्हों उने एक हासे में पूछ लिए कि माता मेरा दूला कौन होगा तो उनकी माता ने भगवान श्री किशन जी की परतिमावा थी उसकी तरह इशारा करते हुए मीरा को बोला कि यही तेरे पती परमेश्वर है तो दोस्तों वह बच्पन के जो उनके मन में यह बात बैठ गई की भी मेरे पति है तो उसके बाद जो है उसके बाद जो है दोस्तो वह ओल फाल ये उनके अंदर खुआश और प्ल पलह यह बाऊना बढ़ती और दोस्तों मीरा बाई जो है एक अधुभूत उनका एक जनम का बारे में बोला जाता है कि वो कोई सधारन मनुश्य नहीं थी दोस्तों वो यह भी माननेता है कि वो भगवान श्री किशन जी के जनम के टाइम पर एक राधा रानी जी की सखी थी और उनका भगवान श्री के प्रती प्रेम बहुत था उस जनम में वो चीज वो नहीं पा सकी तो उनका मीरा के रूप में दुबारा जनम हुआ यह जो अंदर आप देख रहे हैं दोस्तों यह है मीरा कुपीर के नाम से प्रसिद विरिंदावन में बना हुआ स्थान जहां पे मीरा भाई भजन किया क प्रती थी और उनकी कविताओं की डचनाओं की आज भी जो है दोस्तों पूरे भारत वर्ष में गाई जाती है उनका प्रेम उनका समर्पन जो है बहुत सारे काव्यों के रूप में और कविताओं के रूप में हमको सुनने के लिए मिलता है तो अब हश्य करते हैं उस है दोस्तों यह कोई ट्रस्ट के थ्रू नहीं चलती और यहां पे जो इस यहां कुटीर का कारे भार समालते हैं वो उस टाइम के हैं बारवी उनकी पीडी चली आ रही है इस कुटी की सेवा में और कहा जाता है कि इनी के ही वंशत थे इनी के ही पूरोश थे जो जब मीरा बहुत नजदीक पढ़ता है निधी बन के एक तरफ निधी बन है और दूसी तरफ यमना महरानी का वेग हमें देखने के लिए मिलता है तो यह अभी मैं आपको दर्शन करवा रहा हूं उस कुटीर के और अभी अंदर हम बात करते हैं आपको में अंदर उस विग्रह के भी दर्शन करवाऊंगा जहां पर भुगवाई श्रीकिशन मीरभाई के साथ विराजमान है और दोसों यह जो मीरभाई का स्थान बना हुआ है यह जो कुटी बनी हुई है कहा जाता है कि यह लग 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 500 साल पुरान है एक बार आप नीचे का यह स्ट्रक्चर देखिए य यह लग बग 260 साल पहले बना हुआ इसी स्थान पर माता मीरभा भजन किया करती थी इसी स्थान पर उनने अपना विरिंदावन में 15 साल व्यतीत किए यह डिस्क्रेप्शन दिया गया है इस मंदिर के कि यह है मंदिर भग शिरूमनी शिरी मीरा भाई के निवास थल पर ठाक यहां पर सेवा यत्र है रुद परताव शिंगी इनिकी सेवा है अभी इस मीरा टेंपल को मिल रही है तो मैं अभी इनसे बात करते हैं दोस्तों यहां के बारे में आपको उनी के मूझ से मैं कुछ जानकारी दिलवाता हूँ तो रादे रादे जी रादे तो हमारा सोभाग बोलो भक्त शिरो मनी श्री मीरा बाई की जै यह वो प्राचीन स्थान है जहां पर आज से लगभग पांसो वर्ष पहले जब चित्तोड की राजरानी भक्त मीरा जी इस ब्रज में पधारी थी इसी स्थान पे उन्होंने पंदरा वर्ष तक ने ठाकुर जी की उपासना की आप जो उपर के सिंगासन में बीच में ठाकुर जी के दर्शन कर रहे हैं ये मीरा जी द्वारा सेवित और स्थापित गिर्धर गुपार है जब मीरा जी इस मंदिर में आई थी तब इन ठाकुर जी की स्थापना मीरा जी ने की थी उसके कई वर्ष वबाद हमारे थाकुर श्री राधा मनुहर जी जो हमारे उठसव विग्रे हैं अभिहाल मजो शड़त पूर्णे में उठसव आया था आपको पह अज्वाइप था थाकुर जी यहांसे भाहर चलके सिंघवासन पर भाहर थाकुर जी अच्छण देते हैं और वही ठाकुर जी के ठीक समीप में जो आप दर्शन करेंगे ये मीरा जी के शालिग्राम जी के दर्शन है तो आप ये दर्शन कीजिए दोस्तों शालिग्राम जी के जो मीरा जी के शालिग्राम ये वही प्राचीन शालिग्राम है जिनके लिए कहा जाता है राना साप पिटारी भेजियो शालिग्राम भेओ, मीरा जी के जो सौतेले देवर थे राणा विक्रमादित पे, उन्होंने मीरा जी को मारने के लिए कई प्रहत न किये थे, फाइनली उन्होंने हार के एक सपेरे को बुलाया, सिक बहुत जहरीला सर्प लिया, और मीरा जी को एक फूलो की पिटारी में छिपा के भेजा गया, और उन्हें ये कहके भेजा गया कि इस पिटारी में आपको शालिग्राम जी के दर्शन होंगे, तो जब मीरा जी ने पिटारी खोली, उनकी तो भाव यही थे कि उन्हें शालिग्राम जी के दर्शन होंगे, तो जाकी रही भावना जैसी रभु मूरत देखी तिन तैसी थी तो जैसे आप दर्शन करेंगे मीरा जी को सर्प के नहीं शालिगराम जी के ही दर्शन है और इतने दिव्वे दर्शन थे जब मीरा जी ने किये थे उनके प्रे मश्रू शालिगराम जी पे गिरे थे और उससे जो प्रकट हुए आप देखेंगे मस्तक पे एक तिलक के दर्शन है दो नेत्र है नासिका है अध्रो पे एक मुस्कान है और उसके नीचे खलकी सी बासुरी के भी दर्शन है जब मीरा जी ब्रज में आई थी तो अ पंद्रा वर्ष रही थी यहीं परी भजन किर्टन किया यहीं वही स्थाने जहां पर वही रुकी जैसे आप खड़े ऐसे मीरा जी खड़ी हुआ करती थी और आप यहां दर्शन करेंगे यह मेरे पिता जी के दर्शन है जो अभी कुछ समय पहले ही उन्हें गोलो खवास दन्यवाजी दन्यवाज रादे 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 तो चलिए एक इस कुटीर के इस मीराबाई टेंपल के परीकर्मा कर ले मैं आपको परीकर्मा करवाता हूं यहां की और दोस्तों एक कबीर दास जी और एक मीरा ही ऐसी थी जो पूरे शरीर समें जो है वो अंतर ध्यान हो कि अब भाई पूरिकर्मा पूरी कर ली है तो यही वह स्थान है यही वह कुटीर है जहां पे मीरा भाई भजण किया करती थी बगवाण शरी किशन जी के गुनगाया करती थी और कि तपस्य में लीन्ही रह दासाए हूं तो और दोस्तों यहाँ परी परांगन में यह एक अद्बुत दुरिश्य जदेals दकहने एक उसके मारते विलाए में पार अदुन तर फवार भचा इस जैसे आप दर्शन करेंगे ते हमारे शरीर का अग्जामपल है जिसे मेरे पिताजी भी समझाते थे यह फवारे में जो आप गेंद के दर्शन कर रहे हैं, यह जो आप जल की धारा देख रहे हैं यह हमारी आत्मा है आप देखेंगे शरीर को गेंद वहीं पर नाश्टी रहेगी और कभी-कभी उपर जाएगी गिर जाएगी फिर नीचे आएगी फिर वहीं पर अपने स्थान पर आ जाएगी तो जैसे ही गीता में ठाकुर जी ने कहा है कि आथमा अमार है शरीर आते जाते रहते हैं इसी का आप यहां पर दर्शन कर सकते हैं और अब देखेंगे जो इस गेंद से जो जल लगके जा रहा है पास की सारी बेलो में तो इससे इन बेलो का भी पालन पोशन हो रहा है अगर एक गेंद इस पर नहीं रहेगी तो आप देखेंगे जल की धारा सीमित हो जाएगी जब तक वो गेंद नहीं आए तब तक सारे बेलो में छिड़काव भी नहीं होगा तो यह जो आप दर्शन कर रहे है अदबूत दर्शन है और इसका जो मैं दीख रहा हूं जल की बून्दे जो ऐसे मॉर-पंकी सा बना रही है तो आप जैसे सामने से भी दर्शन करेंगे ठाकुर जी के सामने हमेशा यह दिव दर्शन होते रहते हैं और आप इन जो बेलो के दर्शन करेंगे, इसे आज लोग मनी प्लांट कहते हैं, मीरा जी के समय से इन्हें प्रेम बेल कहा जाता था, और आज इसका बिल्कुल ही ऑपजिट नाम हो गया है, मनी प्लांट, मीरा जी ने अपने समय यहां कई ऐसी बेले लगाई थी, इन्होंने अपने पदों में भी लिखा था, अस्वान जल, सीच, सीच, प्रेम बेल बोई, मेरो तो, गिर्धर, गोपाल, दूसरो, ना कोई, यह वही प्रेम बेल है, जो मीरा जी अपने समय से इस मंदिर में लगाती आ रहे हैं थी, जै मीरा मिया की, तो दोस्तों मेरी तर अगर आप मंदिर के कन-कन में प्रेम की अनुभूती आपको होने वाली है, तो दोस्तों, आपको जल्दी ही भी लूँगा अपने नई डेस्टिनेशन बे, राधे राधे,